यूपी के फरूखाबाद के ग्राम उस्मानपूर में हाइटेंशन लाइन के करंट की चपेट में आने सी एक व्यक्ति की मोत हो गई जिबकि दो लोग गंभी रूप से घायल हो गई आपको बता दे कि 20 घरों में बिजली का करंट मोत बन कर दोड़ा है करंट की चपेट में जाने से बेदराम पाल की मोत हो गई तथा रिंकी पाल तथा सनोज कुमार की करंट से गंभीर रूप से घायल हो गई जानकारी के मुताबिक अभी पिछले तीन महीने पहले ही उस्मानपूर गाउं में विद्यूती करंट करवाया गया जिसके तहत करीबन दो दर्जन इंवर्टर बंद करने के लिए भागा अचानक आए हाइटेंशन लाइन के करंट से वेदराम पाल इंवर्टर में ही चिपक गए जैसे तैसे घरवालों ने उन्हें लाठी डंडो से हटाया तथा उन्हें लोहिया ले जाने लगे रास्ते में ही वेदराम ने दम दोड़ परिजन वेदराम को घर ले आए वेदराम के परिवार का रोर होकर पुरा हाल है यहां आपको बता दे कि वेदराम के चार बच्चे हैं जिसमें अश्वनी जो की बारा साल की है सिम्मी आठ साल की साक्षी छे वर्ष की तथा कृष्णा तीन वर्ष की है वहीं रिंकी पाल पतनी राहुल तथा सनोज कुमार की हालत कथ्रे से बहार बताई जा रही है उनका प्राइवेट अस्पताल में लाज चल रहा है कि समाचार भीजे जाने तक घटना स्थाल पर पुलिस नहीं पहुंची है फरूखा बास समधाता सम्मिय उलाख खान की रिपॉर ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंदेवारी क्या पर गिए कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल